इगास सनातन संस्कृति के एकादशी शब्द का गढ़वाली संस्करण है। गढ़वाली में अनेक स्थानों पर क, ख या क्ष को गौ की तरह उच्चारित करते हैं, जैसे जक्स के लिए जग्स, आकाश के लिए अगास और राक्षस के लिए रागस। इसी तरह एकादशी को इगास कहते हैं। सामान्यतः एक साल में 24 और मलमास वाले वर्ष में 26 एकादशी होती हैं, किंतु कार्तिक शुक्ल एकादशी विशेषतः इगास के नाम से प्रसिद्ध है। यह गढ़वाल का अत्यंत महत्वपूर्ण त्यौहार है। कार्तिक शुक्ल एकादशी तक वर्षा समाप्त प्राय होकर हेमंत ऋतु का आगमन हो जाता है। हल्की हल्की गुदगुदी शीत में हेमंत की गुनगुनी धूप से आनंद की सुखद अनुभूति होती है। इसी अवधि में दीपावली के ठीक ग्यारह दिन बाद आता है इगास पर्व। इगास के संबंध में गढ़वाल में अनेक मत प्रचलित हैं। एक मत के अनुसार गढ़वाल के महाराजा महीपति शाह के सेनापति माधो सिंह भंडारी सन 1631 के आसपास तिब्बत युद्ध जीतकर लौटते समय बर्फीले तूफान में घिर जाने से मार्ग भटक गए थे और दिवाली के ठीक ग्यारह दिन बाद कार्तिक शुक्ल एकादशी को श्रीनगर पहुँचे थे। कहते हैं कि उनके आने की खुशी में सारे गढ़वाल में इगास के दिन दीपावली का उत्सव मनाया गया था। इस संबंध में गढ़वाल में प्रचलित एक लोकगीत विचारणीय है, जो माधो सिंह की मां की ओर से कहा गया कहा जाता है। सोलह एने सराद माधो सिंह, बारह एने बग्वाल माधो सिंह, सभी भौड़ घर एने माधो सिंह, मेरो माधो नी आयो माधो सिंह। सोलह एने सराद माधो सिंह, बारह एने बग्वाल माधो सिंह। इस गीत से स्पष्ट होता है कि माधो सिंह बारह बग्वाल की अवधि तक श्रीनगर नहीं पहुँच पाए थे। दीपावली से इगास तक के बारह दिनों को बारह बग्वाल कहा जाता है। गढ़वाल में बग्वाल शब्द दीपावली के प्रयुक्त होता है, किंतु व्यापक अर्थों में यह शब्द उत्सव, खुशी, आनंद का बोधक भी है। इस अवधि में गढ़वाल में आनंद, उमंग, उत्सव मनाए जाते हैं। अतः माधो सिंह के आगमन की खुशी में इगास मनाए जाने का तर्क उपयुक्त नहीं लगता। एक अन्य मत के अनुसार श्री राम की लंका विजय और राज्याभिषेक की खबर इगास के दिन यहाँ पहुँची थी, अतः उसी दिन दीपावली मनाई गई। बहुत से लोग इसे बूढ़ी दिवाली भी कहते हैं। हकीकत में बूढ़ी दिवाली गढ़वाल के रवाई और जौनसार क्षेत्र में मनाई जाती है, जिसका आयोजन दिवाली के ठीक एक माह पश्चात मार्गशीर्ष अमावस्या को किया जाता है।
जौनसार बावर में प्रचलित मान्यताओं के अनुसार आवागमन के साधनों के अभाव, महानदियों, गगनचुंबी पर्वतों, घने जंगलों, गिरिगह्वरों से भरे इस क्षेत्र में राम के राज्याभिषेक की खबर देर से मिली थी। उस समय खेतों में फ़सलें काटकर सुखाने के लिए रखी हुई थी। जहाँ तहां घास, भूसा, पुआल के अंबार लगे हुए थे। अतः खेती का काम पूरा करके एक माह बाद मार्गशीर्ष अमावस्या को दीपावली का त्यौहार धूमधाम से मनाया गया। तब से यह परंपरा यथावत जारी है। जौनसार क्षेत्र की इस दिवाली को बूढ़ी दिवाली या रिख बग्वाल कहा जाता है। मान्यता है कि यह खबर ऋक्ष जाति के लोगों द्वारा पहुंचाई गई थी, अतः उक्त कारण से इगास पर्व मनाए जाने का यह तर्क भी उचित नहीं लगता। अब अगर पौराणिक दृष्टांतों पर ध्यान दिया जाए तो पुराणों के अनुसार भगवान विष्णु चतुर्मास अर्थात आषाढ़ शुक्ल एकादशी से कार्तिक शुक्ल दशमी तक चार माह के लिए सृष्टि का संचालन रुद्रदेव को सौंपकर क्षीर सागर में योग निद्रा में लीन हो जाते हैं। पुराणों में क्षीर सागर की स्थिति उच्च हिमालयी क्षेत्र में हिमाच्छादित हिम शिखरों के मध्य में स्थित विशाल हिम सरोवर के रूप में बताई गई है। सृष्टि के पालक विष्णु, बद्रिकाश्रम और संहारक शिव ज्योतिर्लिंग केदारनाथ धाम में नित्य निवास करते हैं। पुराणों के अनुसार ये दोनों ही जागृत तीर्थ हैं। चातुर्मास में सृष्टि का संचालन रुद्र की रौद्री शक्ति करती है। चतुर्मास में प्रकृति अपने रौद्र रूप में प्रकट होती है। उच्च हिमालयी क्षेत्र के हिमशिखर आषाढ़ सावन की भारी वर्षा, आंधी तूफ़ान व भादो असूज की प्रखर धूप से पिघलकर नदियों का जल स्तर अथाह रूप से बढ़ा देते हैं, जिससे भयंकर आपदाएँ उत्पन्न होती हैं। वन वृक्षों से आच्छादित हो जाते हैं, महानदियों का जल सीमाएँ तोड़कर उफनता व भीषण बाढ़ व भूस्खलन उत्पन्न कर देता है। आखिर सृष्टि का नवसृजन पुरातन के विनाश के बाद ही तो संभव होता है। अतः संहारक रुद्र इस अवधि में पुराने का विनाश कर सृष्टि के नवसृजन की पृष्ठभूमि तैयार करते हैं। हेमंत ऋतु के आते आते विष्णु की योग निद्रा टूटती है और इगास को विष्णु योग निद्रा से जाग जाते हैं। वातावरण में नवीन प्राणवायु, नवीन ऊर्जा का संचार होता है। वृक्षों पर पुराने पत्र अपना स्थान छोड़कर नव पल्लवों के लिए स्थान बनाने लगते हैं। पाटल, मोगरा, मालती, हार सिंगार, सेवंतिका, दोपहरिया, गुड़हल, गुलदाउदी के पुष्पों की छटा मन को मोह लेती है। हर्षोल्लास के साथ आनंदोत्सव मनाया जाता है। इस तरह इगास का यह पर्व पुरानी सड़ी गली रीति नीति, मानसिकता, आचार विचार के शुद्धिकरण व नर निर्माण का संदेश देता है। विष्णु के इस जागरण दिवस को देव उठावनी एकादशी या देवोत्थानी एकादशी कहा जाता है, जिसे गढ़वाल में इगास बग्वाल कहते हैं।
भगवान के स्वागत में घर घर दीप जलाए जाते हैं। नारायण का तुलसी जी से विवाह उत्सव होता है। गढ़वाल में इस दिन भैलो खेला जाता है। भैलो चीड़ के तने के बीच में स्थित लीसा युक्त काष्ठ खंड को चीरकर उसकी लकड़ियों, जिन्हें छिल्ला कहते हैं, का गट्ठर बनाकर गिलोय या मालू की बेल की रस्सी बनाकर बाँध दिया जाता है। छिल्ले पर आग लगाई जाती है और रस्से के दूसरे छोर को हाथ से पकड़कर इस अग्निपुंज को आड़ा तिरछा सिर के चारों ओर पैरों के बीच से घुमाते हुए ढोल दमाओं की ताल पर आबाल वृद्ध भैलो हो भैलो कहते हुए रोमांचक नृत्य करते हैं। लोग गाते भी हैं, भैलो भैलोड़ी हो भैलो हो, भैलो भैलोड़ी हो भैलो हो, या फिर गाते हैं, चल खेलो ला भैलो रे, चल खेलो ला भैलो रे, हाँ चल खेलो ला भैलो रे, चल खेलो ला भैलो रे। रात भर भैलो खेला जाता है। इस तरह अंधकार पर प्रकाश की विजय का प्रतीक है इगास। भगवान विष्णु के जागृत होने पर रुद्रदेव अपने धाम के लिए प्रस्थित होकर कार्तिक शुक्ल चतुर्दशी यानी वैकुंठ चतुर्दशी को कैलाश पहुँचते हैं। उनके कैलाश पहुँचने पर कार्तिक पूर्णिमा को देवलोक में दीपावली मनाई जाती है, जिसे देव दीपावली कहते हैं। शिव की परम प्रिय नगरी काशी में भी कार्तिक पूर्णिमा को देव दीपावली का उत्सव हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। श्रीनगर कमलेश्वर मंदिर सहित गढ़वाल के अनेक शिव मंदिरों में इस तिथि को खड़ी दिए के साथ तप किया जाता है। पिछले कुछ वर्षों से गढ़वाल में इगास पर्व के प्रति विशेष रुचि देखने को मिल रही है। अपनी अस्मिता से जुड़ाव की बयार प्रवासियों के मन तक भी पहुँचती दिख रही है। पिछले वर्षों में अनेक वासी प्रवासी इगास पर्व मनाने के लिए अपने पैतृक गाँव में आने लगे हैं। वर्तमान समय में बढ़ते हुए अनिश्चितता के वातावरण से अपनी जड़ों से जुड़ाव आवश्यक लगने लगा है। अनेक प्रवासी अपने खेत खलिहान ढूँढने लगे हैं। गाँव में आवाजाही बढ़ रही है। ये एक सुखद संयोग है। इगास पर्व गाँव की ओर लौटने के लिए ध्वजवाहक के रूप में अपनी पहचान बना रहा है। इगास पर्व पर हम सब प्रार्थना करें कि सृष्टि के पालक विष्णु और संहारक रुद्र समस्त गढ़वासियों के अंतर्मन में अपनी मिट्टी के प्रति स्नेह सम्मान जागृत करें ताकि देवभूमि गढ़वाल भारत के अग्रणी राज्य के रूप में प्रतिष्ठित हो सके।